ओम नमस्षिवाय जै महाकाल घर के स्रीवलिंग पर जलाधारी लगा सकते हैं क्या तो आप सबने देखा होगा कि मंदिर के स्रीवलिंग पर जलाधारी रखी होती है पर क्या घर के अंदर जो स्रीवलिंग रखा होता है उसके उपर जलाधारी की जोरत होती है तो हाँ मुझसे कई लोगों ने पूछा भी था कि घर के स्विलिंग पर जलाधारी दख सकते हैं तो हमने कहा भी कि आप पिल्कुल जलाधारी दख सकते हैं क्योंकि शिपुरान की कथा के अंशाल आप घर के स्विलिंग पर जलाधारी लगा सकते हैं और नहीं भी लगा सकते इतना आवश्यक भी नहीं है और अगर जलाधारी लगा देते हैं तो अच्छा भी होगा तो ये भी जान लेते हैं कि घर की शीवलिंग पर जलाधारी रखने की जरुवत इसलिए नहीं होती क्योंकि हम रोज अपने दिल का भाव महादेव जी से कहते और मंदिर में जो सीवलिंग होता है वो स्थाई होता है पर घर में जो सीवलिंग होता है वो चलित होता है क्यों क्योंकि हम घर की सीवलिंग को उठाते हैं और थाली में रखकर नहला देते हैं और फिर वापस सीवलिंग को उठाकर रख देते हैं पर मंदिर में ऐसा नहीं हो ना आती अवशक है तो दोस्तों अपने अपने पूरी कोसिस की आपको संधाने की उमेद करते हैं कि आपको वीडियो पसंद में भी आई होगी और समझ में भी आई होगी हर हर महादेव